फिलिपियों के नाम पॉलुस प्रेडिती पत्री दूसरा अध्याए सु यदी मसीह में कुछ शान्ती और प्रेम से ढालस और आत्मा की सहभागिता और कुछ करुणा और दया है तो मेरा यह आनंद पूरा करो कि एक मन रहो और एक ही प्रेम एक ही चित और एक ही मन सा रखो विरोध या जूटी बढ़ाई के लिए कुछ ना करो पर दीन्ता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो हर एक अपनी ही हिथ की नहीं बरन दूसरों की हिथ की भी चिंता करे जैसा मसीः यशु का सुभाव था वैसा ही तुम्हारा भी सुभाव हो जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तू ना समझा वरन अपने आपको ऐसा शून्य कर दिया और दास का स्वरूप धरन किया और मनुश की समानता में हो गया और मनुश के रूप में प्रगट होकर अपने आपको दीन किया और यहां तक आग्याकारी रहा कि मृत्यू, हाँ, क्रूस की मृत्यू भी सहली इस कारण परमेश्वर ने उसको अती महान भी किया और उसको वह नाम दिया जो सब नामों में सुरेष्ट है कि जो स्वर्ग मे और प्रत्वी पर और जो प्रत्वी के नीचे हैं वे सब येश्व के नाम पर घुटना टेकें और परमेश्वर पिता की महिमा के लिए हर एक जीब अंगिकार कर ले कि यिश्यू मसी ही प्रभू है सुहे मेरे प्यारो जिस प्रकार तुम सदा से आग्या मानते आए हो वैसे ही अब भी न केवल मेरे साथ रहते हुए पर विशेश करके अब मेरे दूर रहने पर भी डरते और कापते हुए अपने अपने उधार का कार्य पूरा करते जाओ क्योंकि परमेश्वर ही है जिसने अपनी सुइच्छा निमित तुम्हारे मन में इच्छा और काम दोनों बातों के करने का प्रभाव डाला है सब काम बिना कुड़कुडाए और बिना विवात के किया करो ताकि तुम निर्दोश और भोले होकर तेड़े और हठीले लोगों के बीच परमेश्वर के निश्कलंक संतान बने रहो जिनके बीच में तुम जीवन का वचन लिये हुए जगत में जलते दीपकों की नाई दिखाई देते हो कि मसी के दिन मुझे घमन करने का कारण हो कि ना मेरा दोड़ना और ना मेरा परिश्रम करना व्यर्थ हुआ और यदि मुझे तुम्हारे विश्वास के बलिदान और सेवा के साथ अपना लोहु भी बहाना पड़े तो भी मैं आनंदित हूँ और तुम सब के साथ आनंद करता हूँ वैसे ही तुम भी आनंदित हो और मेरे साथ आनंद करो मुझे प्रभू ईशु में आशा है कि मैं तिमुथी उसको तुम्हारे पास तुरंत भेजूँगा ताकि तुम्हारी दशा सुनकर मुझे शान्ती मिले क्योंकि मेरे पास ऐसे सुभाव का कोई नहीं जो शुद्ध मन से तुम्हारी चिंता करे क्योंकि सब अपने स्वार्थ की खोज में रहते हैं नकी यिश्व मसी की पर उसको तो तुमने परखा और जान भी लिया है कि जैसा पुत्र पिता के साथ करता है वैसा ही उसने सुस्मचार के फैलाने में मेरे साथ परिश्रम किया सो मुझे आशा है कि जो ही मुझे जान पड़ेगा कि मेरी क्या दशा होगी क्यों ही मैं उसे तुरंत भेज दूँगा और मुझे प्रभू में भरोसा है कि मैं आप भी शीख्र आउँगा पर मैंने इप फृदीतुस को जो मेरा भाई और सहकर्मी और संगी योध्धा और तुम्हारे पास भेजना अवश्य समझा क्योंकि उसका मन तुम सब में लगा हुआ था इस कारण वह व्याकुल रहता था क्योंकि तुमने उसकी बीमारी का हाल सुना था और निश्चे वह बीमार तो हो गया था यहां तक कि मरने पर था परंतु परमेश्वर ने उस पर द कि तुम उससे फिर भेट करके आनंदित हो जाओ और मेरा भी शोक घट जाए इसलिए तुम प्रभू में उससे बहुत आनंद के साथ भेट करना और ऐसों का आदर किया करना क्योंकि वह मसी के काम के लिए अपने प्राणों पर जोखिम उठाकर मरने के निकट हो गया था त फिलिपियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री दूसरा अध्याए सो यदि मसी में कुछ शान्ती और प्रेम से ढालस और आत्मा की सहभागिता और कुछ करुणा और दया है तो मेरा यह आनंद पूरा करो कि एक मन रहो और एक ही प्रेम एक ही चित और एक ही मन सा रखो विरोध या जूटी बढ़ाई के लिए कुछ ना करो पर दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो हर एक अपनी ही हित की नहीं बरन दूसरों की हित की भी चिंता करे जैसा मसी यिश्यू का सुभाव था वैसा ही तुम्हारा भी सुभाव हो जिसमें परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तू ना समझा वरन अपने आपको ऐसा शून्य कर दिया और दास का स्वरूप धरन किया और मनुश्य की समानता में हो गया और मनुश्य के रूप में प्रगट होकर अपने आपको दीन किया और यहां तक आग्याकारी रहा कि मृत्यू, हाँ, क्रूस की मृत्यू भी सहली इस कारण परमेश्वर ने उसको अतीमहान भी किया और उसको वह नाम दिया जो सब नामों में सुरेष्ट है कि जो स्वर्ग में और प्रत्री पर और जो प्रत्री के नीचे हैं वे सब येश्यू के नाम पर घुटना टेकें और परमेश्वर पिता की महिमा के लिए हर एक जीब अंगिकार कर ले कि येश्यू मसी ही प्रभू है सुहे मेरे प्यारो जिस प्रकार तुम सदा से आग्या मानते आए हो वैसे ही अब भी न केवल मेरे साथ रहते हुए पर विशेश करके अब मेरे दूर रहने पर भी डरते और कापते हुए अपने अपने उधार का कार्य पूरा करते जाओ क्योंकि परमेश्वर ही है जिसने अपनी सुइच्छा निमित तुम्हारे मन में इच्छा और काम दोनों बातों के करने का प्रभाव डाला है सब काम बिना कुणकुणाए और बिना विवात के किया करो ताकि तुम निर्दोश और भोले होकर तेड़े और हठीले लोगों क के बीच परमेश्वर के निश्कलंक संतान बने रहो जिनके बीच में तुम जीवन का वचन लिये हुए जगत में जलते दीपकों की नाई दिखाई देते हो कि मसी के दिन मुझे घमन करने का कारण हो कि ना मेरा दौडना और ना मेरा परिश्रम करना व्यर्थ हुआ और आपके साथ आनंद करता हूँ वैसे ही तुम भी आनंदित हो और मेरे साथ आनंद करो मुझे प्रभू ईश्यू में आशा है कि मैं तिमुथि उसको तुम्हारे पास तुरंत भेजूंगा ताकि तुम्हारी दशा सुनकर मुझे शांती मिले क्योंकि मेरे पास ऐसे और जान भी लिया है कि जैसा पुत्र पिता के साथ करता है वैसा ही उसने सुसमचार के फैलाने में मेरे साथ परिश्रम किया तुम्हारे पास भेजना अवश्य समझा क्योंकि उसका मन तुम सब में लगा हुआ था इस कारण वैव्याकुल रहता था क्योंकि तुमने उसकी बीमारी का हाल सुना था और निश्चे वैव्य बीमार तो हो गया था यहां तक कि मरने पर था परंतु परमेश्वन ने उस पर दया की और केवल उस ही पर नहीं पर मुझ पर भी कि मुझे शोक पर शोक नहो कि मैंने उसे भेजने का और भी यतन किया कि तुम उस से फिर भेट करके आननदित हो जाओ और मेरा भी शोक घट जाए। इसलिए तुम प्रभु में उस से बहुत आनन्द के साथ भेट करना और ऐसों का आधर किया करना क्योंकि वह मसी के काम के लिए अपने प्राणों पर ज जो घटी तुम्हारी और से मेरी स्यवा में हुई उसे पूरा करे। फिलिपियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पत्री दूसरा अध्याए। सो यदि मसीह में कुछ शान्ती और प्रेम से ढालस और आत्मा की सहभागिता और कुछ करुणा और दया है तो मेरा यह आनंद पूरा करो कि एक मन रहो और एक ही प्रेम एक ही चित और एक ही मन सा रखो। विरोध या जूटी बढ़ाई के लिए कुछ ना करो पर दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो।